मकान बना रहे हैं अथवा दुकान या कर रहे हैं कॉलोनी का निर्माण, चट्टान सी मजबूत सीमेंट ईंट एवं ब्लॉक सहित पीवर ब्लॉक, वो भी एक से एक स्टाइल में किफायती दामों पर। अभी संपर्क करें बाबा ब्रिक्स, गोकुल गांव रोड, खंडवा। दिए गए नंबर पर भी संपर्क कर सकते हैं।
मध्य प्रदेश के खंडवा से होकर होकर गुजरने वाले नेशनल हाईवे पर लोगों से टैक्स वसूला जाना शुरू कर दिया गया है, लेकिन इस हाईवे पर ऐसे गड्ढे भी हैं जिन्हें गाड़ियों को सलाम करके जाना पड़ता है। नज़ारा मध्य प्रदेश के खंडवा के डुल्हार फाटे का है, जहां पर बुरहानपुर से आने वाली गाड़ियों को जब यू टर्न लेना पड़ता है खंडवा के लिए, तो वहां पर इतने बड़े बड़े गड्ढे हैं कि उसमें गाड़ियां प्रतिदिन फंस जाती हैं। बस तक को धीरे से निकलना पड़ता है। बस की हाइट आप समझ ही जाएंगे कि कितनी ज़्यादा होती है, उसके बाद भी उसे गाड़ी को धीरे करना पड़ता है। गाड़ी आप देख रहे हैं कि गाड़ी को गाड़ी गड्ढे को सलाम करने के लिए रुकी और फिर गड्ढे का रौद्र रूप देखकर गाड़ी ने यू टर्न ले लिया। उसने वहाँ से जाना ही बेहतर समझा। आप देख सकते हैं एक बस मौके से गुजर रही है, उसने कितनी ज़्यादा स्लो इस गड्ढे को देखकर बस कर, कर दी। आ, अब आप इसी बात से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि बस वाले किसी को देखकर स्लो नहीं करते, उनकी स्पीड तो परमानेंट रहती है, उन्हें समय पे पहुंचना होता है, लेकिन इस गड्ढे को सलाम करके सारे, सारी गाड़ियों को जाना पड़ता है। और इन गड्ढों वाली रोड के लिए नेशनल हाईवे अच्छा खासा टोल टैक्स भी वसूल रहा है। प्रशासन को, शासन को नेशनल हाईवे पर इस तरह की चीज़ों को लेकर पेनल्टी लगानी चाहिए। National highway authority of India के खंडवा डिपार्टमेंट के लोगों को इस तरफ ध्यान देना चाहिए। बारिश का बहाना नहीं होना चाहिए। इतने बड़े बड़े ट्रक को अगर दिक्कत आ रही है, आप देख सकते हैं एक ट्रक भी उसमें रुका और एक तरह से अटक गया था। इतने बड़े वाहन के अटकने पर आप समझ सकते हैं कि गड्ढा कितना ज़्यादा रिस्की है, कितना ज़्यादा बड़ा है। National highway authority of India के खंडवा के अधिकारी कहीं ना कहीं बड़े सुस्ता रहे हैं। उन्हें ऐसा लग रहा है कि प्रोजेक्ट कंप्लीट होने पर उनकी जिम्मेदारी ख़त्म हो जाती है, लेकिन उनकी जिम्मेदारी ख़त्म नहीं होती, क्योंकि इस रोड के नाम पर पहले तो लोगों को बहुत असुविधा हुई, सैकड़ों एक्सीडेंट हुए इस रोड के बनने के दौरान, और रोड बनने के बाद अब जनता टैक्स दे रही है और टैक्स देने के बाद भी इतने बड़े बड़े गड्ढे अगर नेशनल हाईवे पर हैं तो ये national highway authority of India के अधिकारियों के लिए शर्म की बात होनी चाहिए।
मकान बना रहे हैं अथवा दुकान या कर रहे हैं कॉलोनी का निर्माण, चट्टान सी मजबूत सीमेंट ईंट एवं ब्लॉक सहित पीवर ब्लॉक, वो भी एक से एक स्टाइल में किफायती दामों पर। अभी संपर्क करें बाबा ब्रिक्स, गोकुल गांव रोड, खंडवा। दिए गए नंबर पर भी संपर्क कर सकते हैं।